The Voice of the Rain by Walt Whitman. जैसे हमने इतने सारे चैप्टर्स एनिमेटेड तरीके से डिटेल में देखे, वैसे ये भी पोयम जो बहुत ही छोटी सी पोयम है और शायद एकलौती पोयम होगी तुम्हारे क्लास 11th की जो लॉजिकल है, क्योंकि इस पोयम से तुम्हें अपना क्लास 4 5 में पढ़ा हुआ वाटर साइकिल याद आ जाने वाला है। तो इस लॉजिकल पोयम को बिल्कुल line by line, word by word explanation देखेंगे और इसी वीडियो में जस्ट एक्सप्लेनेशन के बाद इसके पोएटिक डिवाइसेस भी देखेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे। और सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस विथ पोएटिक डिवाइसेस मैंने लिख के दे दिए हैं इस पीडीएफ में, इस वर्कशीट में, जो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी वेबसाइट padhleakshaycom पे।
अक्षय के साथ padhle seniors को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि हम रहें टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी।
क्या हाल पढ़ ले के आएँगे। इस पोएम को लिखने का कष्ट किया है वॉल्ट विटमैन साहब ने। अब इन्होंने अपने टाइम के कुछ वर्ड्स यूज किए हैं, बहुत ही स्ट्रेंज वर्ड्स, बहुत ही स्ट्रेंज स्पेलिंग्स। जैसे पहली लाइन में देखो, एंड हु आर्ट थू। अब ये आर्ट थू का मतलब यहाँ पे आर यू, तो ऐसे वर्ड की मीनिंग्स लिख लेना एनसीईआरटी में, तो मैं मीनिंग बता भी दूंगा। और पहली दो लाइंस में पोएम एक्सप्लेन कर रहे हैं खुद को आई बोल के। देखो, and who art thou said I to the soft falling shower, यानी पोएट कह रहा है हु आर यू, यानी तुम कौन हो, किससे कह रहा है, to the soft falling shower. अब धीरे धीरे से गिरते हुए शार को, अब शार मतलब बारिश, किस चीज़ की बारिश है, obviously the voice of the rain, rain की बारिश है। नीचे पढ़ो, which strange to tell gave me an answer as he translated. आगे लिखा है जो कि बहुत ही स्ट्रेंज है तुम्हें बताने में, यानी हम सबको पोएम बताते हुए काफ़ी स्ट्रेंज फील कर रहा है, बहुत ही अजीब फील कर रहा है, क्योंकि बहुत ही अजीब बात है कि उसको एक आंसर भी मिला। आंसर किसकी तरफ से मिला? रेन ड्रॉप्स की तरफ से, रेन की शार की तरफ से। और उस रेन के आंसर को पोएट ने हमारे लिए ट्रांसलेट किया है, जो नीचे की लाइंस में अब लिखा हुआ है। और नीचे की लाइंस में जहां भी आई यूज होगा वो पोएट के लिए नहीं है, वो रेन के लिए है। ये पढ़ के मालूम पड़ पाएगा। देखो, I am the poem of earth said the voice of the rain. अब I am the poem of the earth, ये कौन कह रहा है? ये रेन ड्रॉप्स कह रही है, रेन कह रही है। तो बारिश कह रही है कि मैं अर्थ की पोयम हूं, अर्थ की कविता हूं, said the voice of the rain, यानी रेन की वॉइस ऐसा कह रही है। तो यहां पर पूरा पूरा पर्सोनिफिकेशन यूज हुआ है, जब भी हम नॉन लिविंग थिंग को एक लिविंग इमेज की तरह दिखाते हैं। ये सारी के सारे जितने भी पर्सोनिफिकेशन चाहे मेटाफर्स, सारे लिटरेरी डिवाइस, पोएटिक डिवाइस हम आगे देखेंगे। अभी मीनिंग्स पे आओ। अगली line, eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. अब ये लाइन का मतलब समझने से पहले वर्ड मीनिंग समझ लो। इटर्नल मतलब होता है फॉर एवर, एंडलेस, जो कभी खत्म ना हो, जैसे उसके लिए तुम्हारा वन साइडेड प्यार।
और इम्पाल्पेबल का मतलब होता है जो चीज़ टच ना की जा सके, जैसे तुम उसको, खैर जो चीज़ हम टच ना कर सकें, सही चीज़ देख ना सकें उसको सामने अपनी आंख के, तो impalpable out of the land and the bottomless sea. Bottomless sea का मतलब क्या है? जहां पे नीचे सी के नीचे कोई बॉटम ना हो, कोई नीचे बाउंड्री ना हो, यानी सी बस बह रहा है, नीचे बॉटम उसकी नहीं है, लिड नहीं है। ये बहुत ही स्ट्रेंज बात है, बट कवि पोएट्स ऐसा लिखते हैं। तो इस लाइन का मतलब है कि रेन अपने बारे में बता रही है कि eternal I rise impalpable out of the land, कि मैं इटर्नल हूँ, फॉर एवर हूँ, एंडलेस हूँ, कभी खत्म नहीं होती, और मैं राइज करती हूँ impalpable out of the land. जब मैं लैंड से राइज करती हूँ तो इम्पाल्पेबल होती हूँ। इम्पाल मतलब कोई मुझे टच नहीं कर सकता, कोई मुझे देख नहीं सकता। अब मैंने कहा था ये पोएम काफ़ी साइंटिफिक है। तो जब भी वाटर साइकिल होती है तो बारिश कहाँ से राइज करती है, कहाँ से जनरेट होती है बारिश की बूंदें, कहाँ से? बिल्कुल लैंड से और सी से, जो लिखा है out of the land and the bottomless sea. जब सी का पानी, वाटर बॉडीज का पानी एवापोरेट होता है तो वो कैसा होता है? इम्पाल्पेबल होता है, वो हमें दिखता नहीं है और हम टच भी नहीं कर सकते। तो वो इम्पाल्पेबल पानी एवापोरेट होता है, ऊपर आसमान में जाता है, eternal I rise. And then आगे आओ, अपवर्ड टू हेवन वेंस वैगली। अब देखो वेंस वैगली भी स्ट्रेंज वर्ड्स हैं, अलग स्पेलिंग्स हैं, इनका मीनिंग समझो। वेंस का मतलब है फ्रॉम वेयर, लिख लो एनसीईआरटी में, और वैगली का मतलब unclear, formed all together changed and yet the same. क्या मतलब है? देखो इसके ऊपर लाइन में बताया गया कि इटर्नल होता है, यानी कि बिल्कुल एंडलेस होता है रेन, और जब भी रेन वाटर सी से या लैंड से एवापोरेट होकर ऊपर जाता है, यही नीचे लिखा है अपवर्ड टू हेवन, यानी हेवन में जाता है, आसमान में जाता है, स्वर्ग में। देन फ्रॉम वेयर, जहां से वैगली फॉर्म्ड, अनक्लियरली फॉर्म करता है, all together change and yet the same, यानी वहां पे कुछ ऐसा फॉर्म करता है जो अनक्लियर सा होता है, बिल्कुल अलग होता है, all together changed but yet the same, but अभी भी वो सेम चीज ही रहती है। अरे समझ तो गई होगे। जब पानी ऊपर जाता है एवापोरेट होकर तो क्या बनता है ऊपर? बादल, और बादल बिल्कुल शेप में चेंज हो जाता है, अनक्लियर रहता है। वही लिखा है ना vaguely, vaguely means unclear, unclear रहता है वो, कहीं कहीं पे दिखता है, कहीं कहीं पे नहीं दिखता है, बट वो सेम रहता है, रहता तो वो पानी का ही है। नीचे देखो, I descend to lave the draughts atomies dust layers of the globe. मतलब आई डिसेंड का मतलब होता है कि नीचे गिरना, नीचे आना। वही बारिश बादलों से तो नीचे गिरती है, तो I descend to lave, lave means होता है वॉश करना, धुल देना। अब बारिश क्या क्या धुलती है? जो भी चीज़ अर्थ पे है, जैसे ड्रट्स, ड्रट्स मीन्स होता है सूखा पड़ जाना, जहां पर पानी का अकाल पड़ जाए, पानी ही ना हो, सब कुछ सूख जाए, तो उस जगह को कौन वॉश करता है? वाटर, रेन वाटर। फिर एटमीज, एटमीज का मतलब होता है एटम जो तुमने पढ़ा है, सबसे छोटी टाइनी पार्टिकल को एटम कहते हैं। और यहाँ पर एटम इसका मतलब है कि छोटे से छोटे पार्टिकल को भी मैं धुल देती हूँ। बारिश ऐसा कह रही है। आई कौन है यहाँ पे? बारिश। और आगे dust layers of the globe. और जितनी भी गंदगी तुम और तुम्हारे दोस्त मिलकर करते हो, dust layers of the globe, वो पूरी डस्ट को, वो पूरी गंदगी को बारिश धुल देती है। देखो क्या समझा हमने, शुरू में पोएट ने बताया कि पोएट ने पूछा बारिश से कि हु आर यू, और फिर बारिश ने जवाब भी दिया, और उसी को यहाँ पे ट्रांसलेट किया है पोएट ने। I am poem of the earth, poem of the earth अपने आप को कौन बता रहा है? रेन। फिर वो इटर्नल है, पूरी वाटर साइकिल की नीचे से जाती है, इम्पाल्पेबल होती है, यानी कोई टच नहीं कर सकता। फिर ऊपर कुछ बन जाती है जिस जो चेंज होता है बट फिर भी सेम होता है, जो कि है क्लाउड्स। फिर क्लाउड से नीचे आती है और सब कुछ धुल देती है। अब आगे देखो, and all that in them without me were seeds only latent unborn. क्या मतलब? अगली लाइन देखो, and forever by day and night I give back life to my own origin, and all that in them without me were seeds only. यानी जिस जिस चीज़ को बारिश धुल रही है, चाहे वो छोटे छोटे पेड़ पौधे हों या फिर तुम सब हो, ये सब बिना बारिश के बिना पानी के क्या थे? सिर्फ और सिर्फ सीड्स। और लेटेंट का मतलब होता है हिडन, अनबॉर्न। लेटेंट थे यानी हिडन थे, दिख नहीं रहे थे, और अनबॉर्न पैदा भी नहीं हुए थे। बारिश के बिना कुछ भी पैदा नहीं होता है, सब सीड्स रहता है। तुम सबको पता होगा यार, खेत में कुछ भी पैदावार नहीं हो सकती बिना पानी के। और अगली लाइन क्या लिख रही है? And forever by day and night I give back life to my own origin. यानी हमेशा दिन से रात, रात से दिन, यानी हमेशा चलती रहती है साइकिल, और मैं अपनी ही ओरिजिन को फिर से लाइफ देती हूँ। क्या मतलब है? देखो, जब सीड था, सीड से पेड़ बनता है, फिर पेड़ से ही वाटर एवापोरेट होता है, ट्रांसपीरेशन की प्रोसेस, लाइफ प्रोसेस में हमने पढ़ा है class10 में। ट्रांसपीरेशन हुआ, पानी ऊपर उड़ा। अब ट्रांसपीरेशन उड़ा, पानी बना, कहाँ से बना? जब सीड पेड़ बना। और सीड को पेड़ किसने बनाया? वाटर ने। तो अपना बर्थ खुद करवाती है रेन ड्रॉप्स। वही यहाँ पे लिखा है कि आई गिव बैक लाइफ, मैं अपने आप को ही लाइफ देती हूँ, to my own origin, and make pure and beautified, और उसको प्योर बनाती हूँ, ब्यूटीफाई करती हूँ, यानी उसको सुंदर करती हूँ। अब नीचे ब्रैकेट में क्या लिखा है? For song issuing from its birth place after fulfilment wandering wrecked और अनरेक्ड डुलाई विथ लव रिटर्न्स। अब इसका मतलब है कि बारिश अपने बर्थ प्लेस से आती है, इशूइंग मीन्स अपने बर्थ प्लेस से ओरिजिनेट होती है। ओरिजिनेट होने के बाद आफ्टर फुलफिलमेंट वैंडरिंग, यानी फुलफिल करती है एक एक चीज़ को, सीड्स को पेड़ में तब्दील करती है। हमें रेन वाटर से ही पानी मिलता है, और जो भी वाटर साइकिल नेचर में चल रही है वो रेन ड्रॉप्स की ही वजह से चल रही है। ये सारी चीज़ें फुलफिलमेंट करती हैं, अपना पर्पस पूरा करती है। फिर वैंडरिंग यानी घूमती है इधर उधर, जैसे तुम क्लासरूम में इधर उधर घूमते हो, बिल्कुल उसी तरह। और फिर रेक्ड और अनरेक्ड मतलब केयर्ड फॉर और नॉट केयर्ड फॉर। अब चाहे इससे किसी को फर्क पड़े या ना पड़े, तब भी duly with love returns. Duly mean होता है एक्सपेक्टेड, एज एक्सपेक्टेड उसको प्यार मिलता ही है। बारिश को प्यार हम सबसे मिलता है, किसान बारिश से प्यार करता है, हम सब बारिश से प्यार करते हैं, और ये धरती खुद भी बारिश से प्यार करती है। तो ये पूरे का पूरा पोएम की एक्सप्लेनेशन थी। अब यहाँ पर जो नीचे वाली लाइंस हैं, इसका मतलब ये भी है कि जब कोई पोएट अगर गाना बनाता है या पोएम बनाता है तो उसका भी यही चीज़ होती है, वो बर्थ करता है, यानी वो पोएम बनाता है, फिर उस पोएम की फुलफिलमेंट होती है, फिर एंड में चाहे किसी को फ़र्क पड़े ना पड़े, उस पोएम को कहीं ना कहीं से प्यार, लव रिटर्न्स मिलता ही है। अब देखेंगे इस पोएम के जो पूरा का पूरा वाटर साइकिल एक्सप्लेन कर चुकी है हमें एक तरीके से, उसके लिटरेरी डिवाइसेस। अब अगर तुमने class 10th में भी एनिमेटेड वीडियोस देखे हैं या पहले जितने भी एनिमेटेड वीडियोस हमने बनाए हैं, कोई भी एनिमेटेड वीडियो देखा है, तो मैंने बता रखा है कि जब भी लिटरेरी डिवाइस खोजने जाओ तो पहली लाइन से ढूँढने लग जाओ कि कहीं पर दो वर्ड में या आसपास में कोई एक लेटर रिपीट हो रहा है। जैसे यहाँ पर फर्स्ट लाइन में देखो, यहाँ पर soft falling shower, S S काफ़ी पास में है और एस साउंड आ रहा है, तो यहाँ पर क्या है, एलिटरेशन। फिर उसके नीचे आओ, मैंने पहले तुम्हें याद दिलाया पढ़ाते समय कि poem of earth said the voice of rain, कभी भी बारिश बोलती नहीं है, बट यहाँ पर बारिश को बिल्कुल ह्यूमन के तरीके ट्रीट किया जा रहा है, पर्सन की तरीके। तो इस लाइन में क्या है, I am the poem of earth, और जैसे कि बारिश बात कर रही हो तो यहाँ पे है पर्सोनिफिकेशन। फिर उसके नीचे आओ, eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. अब बॉटमलेस सी तुम्हें डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा है, तो कोई भी चीज़ अगर डाइजेस्ट ना हो, लगे कि यार क्या ही बात कर रहा है, फेंक दी इसने तो कुछ भी। बॉटमलेस सी मतलब समझ रहे हो कि सी का बॉटम ना हो, ऐसा कभी होता है कि समुद्र के नीचे ज़मीन ही ना हो? तो नहीं होता है। ये बिल्कुल बढ़ा चढ़ा के बात की गई है, और जहाँ पर बढ़ा चढ़ा के बात की जाए तो वो बोल बहुत ही हाइपर है, यानी यहाँ पे है हाइपर बोल, यानी बढ़ा चढ़ा कर बात की जा रही है, जिसको तुमने हिंदी में अलंकार में भी पढ़ा होगा। अब आगे देखो, नीचे आओ, जहाँ पर भी कोई एक वर्ड का कोई कॉन्सोनेंट बार बार रिपीट हो रहा है, जैसे आई डिसेंड में डी है, to leave the droughts D, फिर डस्ट लेयर्स डी, तो ये डी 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 रिपीट हुआ है कुछ कुछ दूर पे, तो डी साउंड रिपीट हो रहा है, लेटर आसपास नहीं है बट साउंड सुनाई दे रहा है बार बार, इसको बोलते हैं कॉन्सोनेंट्स। फिर इतने सारे थे इसके अंदर अंदर के लिटरेरी डिवाइसेस। अब एक बार ऊपर से चेक करो, सबसे पहले मैंने बताया तुम्हें चेक करोगे एंड एंड में राइट कॉर्नर पे देखो कि कौन कौन से पंक्चुएशन मार्क्स हैं, पंक्चुएशन मार्क्स हैं भी या नहीं। तो चलो हैं शावर के बाद, ट्रांसलेटेड के बाद, रेन के बाद, तो पंक्चुएशन मार्क्स हैं, यानी यहाँ पर नहीं है।
एंजैम्बमेंट।
इंजैम्बमेंट तब होता है जब एंड में, यानी लाइंस के एंड में पंक्चुएशन मार्क्स ना यूज़ किया गया हो। अब ऊपर से एक बार देखो कि क्या कोई ऐसी लाइन्स है लगातार जो सेम वर्ड से स्टार्ट हो रही हो, तो यहाँ पर हाँ बिल्कुल, यहाँ पर देखो And all that in them, and forever, and make. तो एंड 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 से स्टार्ट हुआ है। अब जहां पर एक ही वर्ड से कई लाइन स्टार्ट हो लगातार, वहां पे होता है एनाफोरा। तो ये सारे थे लिटरेरी डिवाइसेस, हो गए कंप्लीट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में कई सारे क्वेश्चंस आ सकते हैं, सारे के सारे क्वेश्चन जो भी आ सकते हैं इस पीडीएफ में डिटेल में आंसर के साथ दिया दिया गया है। PDF free of cost website padhleakshaycom पर मिल जाएगा, जहां सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स भी फ्री में डाल दिए हैं। जल्दी जाओ वेबसाइट पे फ्री में एक्सेस करो और नए चैनल padhle seniors को भी सब्सक्राइब कर लो। ये वीडियो सब में फैला दो, नोटिफिकेशन छेड़ दे कि अगली वीडियो मिस ना हो। देन क्या बजाना, जा पढ़ ले।